How to create restore point Hello guys, आज इस वीडियो में जानेंगे Windows 10 में restore point कैसे create करते हैं Guys, system restore point का मतलब यह है कि उस्तिती में वापिस जा सकते हैं जिस्तिती में आपने restore point create किया था और कभी किसी कारण वस अगर windows में खराबी आ जाती है या system hang ओ रहा है तो आप system restore point को restore करके वापिस उस श्तिती में वापिस जा सकते हैं तो guys, जानते हैं इस वीडियो में कैसे restore point create करते हैं तो guys, सबसे पहले आपको restore point create करने के लिए चाहिए window 10 हो, चाहिए window 7 हो, चाहिए 11 हो सब में यह same process है तो guys, आपको इसकी लिए सबसे पहले इसपीसी पे right click कीजेगा right click करना है इसपे आपको नीचे नीचे प्रपरटीज में आ जाना है प्रपरटीज में क्लिक करने के बाद गईज यह window पर खुल जाएगी इसमें आपको advanced system setting पर क्लिक करना है ये इस पे किया, आपको क्लिक करना है, system protection पर ус प्रोटेक्शन पे कलिक करना है इसमें कलिक किया तो गैज यह विंडव आपके सामने शुओ हो जाएगी इसमें जिससे ड्राइभ पे रिस्टोर पॉइंट करना चाते उस ड्राइभ को आप स्लेकक करना है जैसे मेरा विंड फिस्टोर इसमें ड्राइडिंग configure पर आपको क्लिक करना है, configure पर क्लिक करनेंगे, तो guys आपको ये window कुल के सामने आएगी, इसमें आपको turn on system protection, इसमें क्लिक करना है, इसमें क्लिक करने के बाद में guys, आपको disk का जो space है, वो यहाँ पर देना होगा, कि कितनी restore point create करने में कितनी disk यूज ले सकती है, मैं इसको maximum size दे रहा हो, आप अपनी हिसाब से, जो भी size देना चाहते हो, वो दे सकते हो, कि बाद में apply कर दूँगा, और ok पर click कर देना है, guys इसके बाद में आपको अपिस से वोई c drive जो window का किया है, उसी को select करना है, और create a restore point right now, अब इसका restore point create होगा, तो इसका create पर click करेंगे, तो ये नाम पूच रहा है, किस नाम से आप इसका restore point create करना चाहते हो, तो मैं आज की, या तो update दे सकते हो, या कोई नाम दे सकते हो, जैसे tube, k-n-o-w-l-e-d-g-e, tube knowledge में नाम दे दे रहा हो, आप कुछ भी आप अपनी हिसाब से नाम दे सकते हो, या deck, वो आप यहां पर create हो, तो यह depend करता है, आपके system का hardware और इसकी speed पर, तो यह यहां पर much time लेगा है, तो guys, यह इस प्रकार से the restore point was created successfully, तो यह restore point create हो चुका है, इसके बाद में आपको ok कर देना है, अगर इस condition में कभी in future आपके system में कुछ issue आता है, तो आज की date में जो यह restore point create किया है, तो इस restore point से आप system को वापिस restore करके, आज की जो स्थिती है, उसमें आप वापिस जा सकते हैं, guys, I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया है, तो please, ऐसी नए नए टेकनिकल वीडियो के लिए प्लीज चैनल को subscribe करें, और फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में तब तक के के लिए बाइ